हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Backtoschool में। और आज का स्टोरी बहुत ही अच्छा होने वाला है और इस वीडियो में आप लोग को बहुत सारा न्यू वर्ड मिलेगा जो कि स्पीकिंग में बहुत हेल्प करता है और आपकी रीडिंग प्रैक्टिस को भी स्ट्रॉन्ग करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं टाइटल क्या है। The Cows and the lions. तो टाइटल का मीनिंग क्या निकलेगा? गाय और शेर। एस लगा हुआ है काउज में भी और lions में भी, तो इसका मतलब क्या है? गाय भी जो है एक से ज़्यादा है और शेर भी है जो एक से ज़्यादा है। देखते हैं फर्स्ट लाइन क्या है। Five cows lived in a little forest. तो पूरा सेंटेंस का मीनिंग क्या निकलेगा? पांच गाय एक जंगल में रहती थी। आगे देखते हैं। They ate fresh grass in a large green meadow. तो इसका पूरा मीनिंग क्या निकलेगा? वो ताज़ा घास खाया करती थी एक बड़े मैदान में। आगे देखते हैं। दे वर काइंड फ्रेंड्स। वो बहुत अच्छे दोस्त थे। They decide to do everything together. इसका मीनिंग क्या निकलेगा? वे फैसला किए सब कुछ साथ में करने के लिए। आगे देखते हैं। So the lions could not attack them for food. इसका मीनिंग क्या निकलेगा? इसलिए शेर उनके ऊपर हमला ना कर सके खाने के लिए। आगे देखते हैं। वन डे, एक दिन, the five cows fought and each one started to eat grass in a different place. इसका पूरा मीनिंग क्या निकलेगा? एक दिन और पांचों गाय आपस में लड़ाई कर लिए एंड और वो लोग अलग-अलग जगह में घास चरना स्टार्ट कर दिए। आगे देखते हैं। The lions decided to seize the opportunity and killed them one by one. इसका पूरा मीनिंग क्या निकलेगा? शेर ने फिर ये निर्णय लिया कि ये तो अच्छा अपॉर्चुनिटी है और उन लोगों को एक-एक करके मार दिया।
Moral of the story, unity is strength. तो फ्रेंड्स, जिन लोगों को वीडियो पसंद आया होगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर करें।